So hey everyone, welcome back to our YouTube channel Defence Point. और दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो में हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं Coast Guard Navik और यांत्रिक एग्जाम की तैयारी के लिए स्टैटिक जीके और General Science का एक प्रैक्टिस सेट। तो दोस्तों, वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और स्पेशल होने वाला है, क्योंकि एकदम एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस आपको इस वीडियो सीरीज़ में देखने को मिलेंगे। तो इसको कंटिन्यू और पूरा ज़रूर से देखिएगा। साथ ही अगर आप लोग हमारे चैनल के ऊपर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि आप लोगों को हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो बिना किसी देरी के। तो देखिए दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको यहाँ पर दिया गया है कि किसी पदार्थ की मात्रा को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस इकाई का उपयोग किया जाता है। ऑप्शंस दिए गए हैं लक्स, मोल, टेस्ला या फिर जूल। तो हम जानते हैं कि किसी भी निकाय के पदार्थ की मात्रा जो है वो आपके मोल के द्वारा मापी जाती है, ठीक है। और पदार्थ की मात्रा का जो एसआई मात्रक होता है वो भी आपका मोल ही होता है। तो इसके लिए दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, मोल। इसके अलावा मैं एक चीज़ और बता दूं आपको कि एक मोल में जो है आपके six point zero two two into ten to the power twenty three, ठीक है, मूलभूत कण होते हैं। और इसके अलावा अगर बाकी ऑप्शंस की बात की जाए तो देखिए टेस्ला जो कि आपके चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है। इसके अलावा जूल जो कि आपके कार्य और ऊर्जा का एसआई मात्रक होता है, और लक्स जो है ये आपके प्रदीप्ति का मात्रक होता है। तो I hope कि आपको चारों ऑप्शंस क्लियर हो गए होंगे। So now question number two. अब देखिएगा क्वेश्चन दिया गया है कि प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे, यानी कि who was the founder of the Prarthana Samaj. तो ऑप्शंस गिवन हैं स्वामी विवेकानंद, आत्माराम पांडुरंग, स्वामी दयानंद सरस्वती या फिर राजा राम मोहन राय। तो देखिए प्रार्थना समाज की स्थापना जो है वो केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से जो है आत्माराम पांडुरंग ने अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में बम्बई में की थी। और इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो आपके हिंदू धर्म में व्याप्त जो भ्रष्टाचार के विरुद्ध आवाज़ उठाना था, ठीक है। तो correct answer will be option number B, Atmaram Pandurang. Now question number three, और यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि किस भारतीय राज्य की मुख्य भूमि की जो तटरेखा है वो सबसे लंबी है, ठीक है, यानी कि which Indian state has the longest mainland coast line. तो ये क्वेश्चन आपके लिए और भी इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि आप लोग कोस्ट गार्ड का ही एग्जाम देने वाले हो। तो ऑप्शंस हैं केरल, महाराष्ट्र, उड़ीसा या फिर गुजरात। तो दोस्तों इसका आंसर बताने से पहले मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा इसके बारे में। तो देखिए कि भारत की तटीय सीमा की कुल लंबाई जो है वो आपके सात हज़ार पाँच सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर के लगभग है, ठीक है। और भारत की तटरेखा पर जो है कुल नौ राज्य आते हैं और इसके अलावा चार केंद्र शासित प्रदेश स्थित हैं, ठीक है। और इन राज्यों में से अगर बात की जाए कि सबसे अधिक तटरेखा की लंबाई जो है वो किसकी है, तो इसके लिए दोस्तों करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, गुजरात, क्योंकि गुजरात की जो तटरेखा की लंबाई है वो आपकी बारह सौ चौदह पॉइंट सत्तर किलोमीटर है, यानी कि one two one four point seven zero.
और इसके अलावा दूसरे नंबर पे आता है महाराष्ट्र, क्योंकि महाराष्ट्र की जो तटरेखा की लंबाई है वो आपके लगभग साढ़े छः सौ किलोमीटर पड़ती है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी गुजरात। देखिए दोस्तों, एक चीज़ और बताना चाहूँगा आप लोगों को कि अब आप लोग जो है हमें Unacademy के ऊपर फॉलो कर सकते हो। यहाँ पर जो है आप लोगों को सिंपली प्ले स्टोर के ऊपर जाकर के Unacademy लर्निंग ऐप को इंस्टॉल करना है और बेसिक सी इन्फॉर्मेशन को फिलअप करके जो है वहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लेना है। दोस्तों रजिस्ट्रेशन करने के बाद में आपको डिफेंस की कैटेगरी में एयरफोर्स, नेवी और कोस्ट गार्ड को सिलेक्ट करके मुझे यहाँ पर फॉलो कर लेना है यूज़र नेम को सर्च करके। दोस्तों मेक श्योर कि आप फॉलो ज़रूर से कर लें, जिससे कि आप लोगों को हमारी आने वाली सारी क्लासेस के नोटिफिकेशंस, पीडीएफ्स और अपडेट्स मिलते रहें। दोस्तों पहली बार हमारी क्लास को अनलॉक करने के लिए कोड आप यूज़ में लेंगे DPYT10। यहाँ पर जो है आप लोगों को Coast Guard Navik और यांत्रिक एग्जाम की तैयारी के लिए स्पेशल क्लासेस देखने को मिल जाएंगी, जो कि बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होती है। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि राजतरंगिणी के लेखक कौन हैं। ऑप्शंस हैं कालिदास, चंद्रबरदाई, जयदेव या फिर कल्हण। तो इसके लिए दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी कल्हण। ठीक है, क्योंकि राजतरंगिणी जो पुस्तक है जो कि आपका एक मुख्य रूप से संस्कृत भाषा का ग्रंथ है और ये जो है आपके कल्हण के द्वारा रचित है। ठीक है, और इसमें जो है आपका मेन रूप से आपके मतलब कि कश्मीर का इतिहास जो है वो वर्णित किया गया है। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव, यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि यदि किसी व्यक्ति का द्रव्यमान पृथ्वी की सतह पर 60 किलोग्राम है तो चंद्रमा की सतह पर उस व्यक्ति का द्रव्यमान कितना होगा। ठीक है, काफ़ी स्टूडेंट्स जो है इस क्वेश्चन में गलती कर देते हैं क्योंकि वो लोग जो है उसको बाहर समझ लेते हैं, लेकिन दोस्तों हम जानते हैं कि यहाँ पे हमें द्रव्यमान पूछा जा रहा है। ठीक है, तो देखिए कि द्रव्यमान जो है वो किसी भी वस्तु में निहित पदार्थ की मात्रा होती है जो कि मतलब सब जगह पर एक समान होता है। ठीक है, यानी कि द्रव्यमान चेंज नहीं होता। जबकि किसी भी वस्तु का भार जो है वो आपका गुरुत्वीय त्वरण के ऊपर निर्भर करता है, यानी कि अगर 60 किलोग्राम के व्यक्ति का द्रव्यमान जो है वो पृथ्वी और चंद्रमा पर समान रहेगा। ठीक है, यानी कि इसका राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, अगर पृथ्वी पर 60 किलोग्राम है तो चंद्रमा पर भी 60 किलोग्राम रहेगा। ठीक है, और अगर बात की जाए तो देखिए जबकि पृथ्वी की तुलना में चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण जो है वो आपको पता है कि एक बटा छः भाग कम होने के कारण उसका जो पृथ्वी पर भार अगर 60 किलोग्राम है तो चंद्रमा पर भार जो है वो आपका एक बटा छः हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसमें कंफ्यूज मत होइएगा क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट जो है इसको गलत कर देते हैं। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः, यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि 1920 से 1922 में असहयोग आंदोलन का नेतृत्व जो है वो इनमें से किसने किया था। ऑप्शन है मोतीलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू या फिर महात्मा गांधी।
तो भारतीय इतिहास में 1920 से जो है 1922 तक असहयोग आंदोलन का नेतृत्व जो है वो आपके गांधी जी के द्वारा किया गया था। और गांधी जी ने जो है वो इसका नेतृत्व है यानी कि असहयोग आंदोलन आपके 1 अगस्त 1920 को जो है उपवास और प्रार्थना के साथ में प्रारंभ किया था। और इसके बाद में जो है आपको पता होगा कि 1921 में जो है असहयोग आंदोलन जो है वो मतलब काफ़ी तेज़ी पर पहुंच चुका था। लेकिन जो आपके 4 फरवरी 1922 को जो घटना हुई थी, आपको याद होगा गोरखपुर के चोरा चोरी नामक स्थान पर, जिसमें कि पुलिस वालों को जिंदा जला दिया गया था। इस घटना से आहत होकर के जो है गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था। ठीक है, तो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के लिए है आपका option number D, Mahatma Gandhi. Now question number seven, और यहाँ पर देखिए दोस्तों क्वेश्चन आपको दिया गया है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे। ऑप्शंस हैं बदरुद्दीन तैयब जी, नवाब सैयद मोहम्मद बहादुर, दादाभाई नौरोजी या फिर अबुल कलाम आज़ाद। तो कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाले जो पहले मुस्लिम अध्यक्ष थे वो आपके बदरुद्दीन तैयब जी थे। ठीक है, जिन्होंने 1887 में आपके मद्रास में आयोजित कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। और ये भी मतलब माना जाता है कि इस अधिवेशन में पहली बार जो है भारतीय भाषा तमिल में जो है अभिभाषण हुआ था। तो करेक्ट आंसर हो जाता है option number A, Badruddin Tyabji. देखिए दोस्तों, मैं जो भी क्वेश्चन आपको यहाँ पे करवा रहा हूँ ये सारे एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस हैं और आपके सिलेबस में ही टॉपिक्स में से क्वेश्चन निकाले गए हैं। इसके अलावा काफ़ी एग्जाम्स में ऑलरेडी ये टॉपिक्स आ चुके हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तो यहाँ से जो है क्वेश्चन आ सकते हैं। तो पूरा वीडियो ज़रूर से देखिएगा और एंड में आपका स्कोर कितना रहता है नीचे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। नाउ क्वेश्चन नंबर एट, और यहाँ पर देखिए आपको क्वेश्चन दिया गया है कि भारत में राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस जो है वो कब मनाया जाता है। इसके लिए आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, चार जून, तीन मई, चौबीस अप्रैल या फिर दस अप्रैल। तो देखिए कि भारत में जो है प्रत्येक वर्ष चौबीस अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, और ध्यान रखिएगा कि पहली बार जो है राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2010 में मनाया गया था। और भारतीय संविधान के अनुच्छेद 40 में जो है वो आपके पंचायतों का उल्लेख किया गया है। तो इस क्वेश्चन के लिए राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। इससे एक चीज़ और बता दूं कि आप लोगों को जो है महत्वपूर्ण दिवस वाला टॉपिक ज़रूर से देखना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन देखा जाता है अक्सर आता ही आता है। ठीक है, तो इस टॉपिक को अच्छे से क्लियर कीजिएगा। इसके अलावा अगर आप लोगों को इस टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हो। नाउ क्वेश्चन नंबर नाइन, और यहाँ पर देखिए आपको क्वेश्चन दिया गया है जिसमें एक छोटा सा न्यूमेरिकल पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे क्वेश्चन है कि 14 किलोग्राम द्रव्यमान और 28 मीटर पर सेकंड वेग वाले पिंड का जो है संवेग कितना होगा। ठीक है, यानी कि आपको मोमेंटम पूछा जा रहा है। तो देखिए दोस्तों चार ऑप्शंस आपको गिवन है। अब हम जानते हैं कि मोमेंटम कैसे निकाला जाता है। ठीक है, तो मोमेंटम इज इक्वल टू निकाला जाता है, पी इज इक्वल टू होता है आपका एम वी. ठीक है, तो बस हमें जो है वैल्यू पुट करनी है और आंसर निकाल लेना है। तो देखिए एम की वैल्यू हो जाएगी आपके फोर्टीन, और वी की वैल्यू हो जाएगी आपके 28, ठीक है। अब इनको जो है हम मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये आपका आएगा 392। और क्योंकि ये आपका एक संवेग पूछा जा रहा है तो इसकी मात्रक जो है वो आ जाएगी किलोग्राम मीटर पर सेकेंड। तो इस प्रकार से जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर बी। देखिए दोस्तों, छोटे छोटे न्यूमेरिकल्स जो है वो आपके नाविक जीडी, डीबी और यांत्रिक के तीनों के जो है सेक्शन वन में जो General Science आती है उसमें पूछे जाते हैं। तो आप लोग जो है बेसिक न्यूमेरिकल्स को क्लियर कर लीजिएगा क्योंकि ये दो से तीन मार्क्स के पूछे जाते हैं। अगर आप लोगों को न्यूमेरिकल नहीं आते हैं और आपको नहीं पता है कि मेनली कौन से चैप्टर से न्यूमेरिकल करने हैं तो आप आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में बता सकते हो, हम नेक्स्ट वीडियो में आपको न्यूमेरिकल्स कवर करवा देंगे। नाउ क्वेश्चन नंबर टेन, और यहाँ पर क्वेश्चन है कि वायुमंडल में आर्द्रता को मापने के लिए कौन से यंत्र का उपयोग किया जाता है। तो देखिए दोस्तों, ऑप्शंस गिवन हैं हाइग्रोमीटर, हाइड्रोमीटर, बैरोमीटर या फिर पायरोमीटर। तो इसके लिए जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए, वायुमंडल की आर्द्रता को मापने के लिए हाइग्रोमीटर यानी कि आर्द्रता मापी को यूज़ में लिया जाता है। इसके अलावा अगर बात की जाए बाकी के ऑप्शंस की जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो देखिए हाइड्रोमीटर जो कि आपके आपेक्षिक घनत्व को मापने के लिए यूज़ में लिया जाता है। इसके अलावा बैरोमीटर जो कि आपके वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए यूज़ में लिया जाता है। और बैरोमीटर में जो है पारा भरा हुआ रहता है और पारा जो है अगर अचानक से नीचे आ जाए तो उसका मतलब ये होता है कि तेज़ आंधी आने वाली है, ठीक है। और पायरोमीटर जो है वो आपके हाई टेम्परेचर, ठीक है, उच्च तापमान को मापने के लिए यूज़ में लिया जाता है, जिसको विकिरण मापी भी कहा जाता है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन, यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि पंद्रह सौ छप्पन की पानीपत का जो दूसरा युद्ध है वो इनमें से किसके बीच में लड़ा गया था। ऑप्शंस हैं अकबर और राणा प्रताप, अकबर और भारमल, अकबर और हेमू या फिर अकबर और महाराणा उदय सिंह, ठीक है। तो देखिए कि पानीपत का जो पहला युद्ध था वो तो आपका 21 अप्रैल 1526 को जो है बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में लड़ा गया था, ठीक है, जिसके बारे में आप सभी को पता है। उसके बाद में आपका जब पानीपत का दूसरा युद्ध हुआ था वो आपका 5 नवंबर 1556 ईस्वी को हुआ था, जो कि आपके अकबर और हेमू के बीच में हुआ था। तो करेक्ट आंसर दोस्तों आपका हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, अकबर और हेमू। और इसके अलावा जो पानीपत का तीसरा युद्ध था वो आपका 14 जनवरी 1761 को जो है मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच में हुआ था। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12, यहाँ पर आपको प्रश्न दिया गया है कि निम्न में से कौन सी किरणें वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत द्वारा अवशोषित होती है। तो आई होप कि ये तो आप सभी को पता होगा क्योंकि क्लास नाइन टेन से हम लोग ये चीज़ें पढ़ते हुए आ रहे हैं। तो देखिए कि पृथ्वी के वायुमंडल की जो समताप मंडल में उपस्थित ओजोन परत है उसके द्वारा पराबैंगनी किरणों का अवशोषण होता है। और ओजोन परत जो है वो सूर्य से आने वाली हानिकारक पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी की ओर आने से रोकती है, ठीक है। और पराबैंगनी किरणों से जो है वो आपके स्किन कैंसर हो सकता है, इसके अलावा दृष्टिहीनता यानी कि ब्लाइंडनेस हो सकती है, और इसके अलावा जो त्वचा होती है यानी कि हमारी स्किन होती है वो भी जल सकती है, ठीक है। और इसके लिए जो है आपको पता होगा कि काफ़ी सारी जिम्मेदार गैसें भी हैं, जैसे कि क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन और इसके अलावा कार्बन टेट्राक्लोराइड, जिससे कि ओजोन परत का क्षरण हो रहा है, ठीक है। तो हमें जो है इनका भी प्रयोग करना कम चाहिए। तो अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 14, और यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि जब वस्तु को अनंत पर रखा जाता है तो उत्तल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब की प्रकृति क्या होती है। तो जब वस्तु को अनंत पर रखा जाता है तो उत्तल दर्पण द्वारा बनने वाला जो प्रतिबिंब होता है वो आपका सीधा और आभासी बनता है, ठीक है। क्योंकि उत्तल दर्पण में जो है किसी वस्तु का प्रतिबिंब सदैव मतलब कि दर्पण के तो पीछे बनता है और उसका जो ध्रुव होता है ना और जो फोकस है, ठीक है, उसके बीच में, और इसके साथ ही जो है मतलब कि वस्तु से छोटा, सीधा और आभासी बनता है, ठीक है। यदि किसी वस्तु की उत्तल दर्पण से जो है दूरी को अगर बढ़ाया जाता है ना तो दर्पण से बना जो आभासी और सीधा प्रतिबिंब जो है उसका आकार छोटा हो जाता है, ठीक है। तो ये भी पॉइंट आप लोग ध्यान में रख सकते हो। तो इसके लिए सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर बी कि वर्चुअल एंड इरेक्ट, यानी कि आभासी और सीधा। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 15, यहाँ पर ये क्वेश्चन जो है मैंने आप लोगों से क्वेश्चन फॉर यू सीरीज़ में भी पूछा था, काफ़ी स्टूडेंट्स ने जो है इसका सही जवाब भी दिया था और काफ़ी स्टूडेंट्स ने जो है इसका गलत जवाब भी दिया था। तो देखिए यहाँ पर क्या क्वेश्चन दिया गया है कि बिजली के बल्ब में आमतौर पर जो है निम्न में से कौन सी गैस को भरा जाता है। तो ऑप्शंस हैं ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड या फिर असक्रिय नाइट्रोजन। तो बिजली के बल्ब में जो है आमतौर पर भरी जाने वाली जो गैस है वो आपके असक्रिय नाइट्रोजन या फिर अक्रिय गैस आर्गन होती है, ठीक है। यानी कि या तो आपके इनएक्टिव नाइट्रोजन को भरा जाएगा या फिर जो है इसके अलावा आपके इनएक्टिव जो अक्रिय गैसें होती है जैसे कि आर्गन, उसको भरा जाता है, ठीक है। चलिए अब देखिएगा दोस्तों क्वेश्चन नंबर 16, यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि बंगाल के पहले गवर्नर जनरल कौन थे। तो ऑप्शंस हैं Lord Clive, Lord Warren Hastings, Lord Lytton या फिर लॉर्ड रिपन। तो इसके लिए दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B Lord Warren Hastings, ठीक है। तो लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग्स जिसका कि आपके समयकाल या फिर कार्य अवधि की अगर बात की जाए तो आपको पता होगा 1774 से जो है 1785 तक इनका कार्यकाल था, ठीक है। और कलकत्ता में जो है एक मदरसा की स्थापना भी इन्होंने की थी, इसकी वजह से ये इनको जाना जाता है। और इसके अलावा लॉर्ड लिटन जो कि आपके 1876 से 1880 तक थे और जो कि वर्नाकुलर जो प्रेस एक्ट था इसकी वजह से जाने जाते हैं, ठीक है। तो इन दोनों के बारे में आप लोग थोड़ा-थोड़ा ध्यान में रख सकते हो।
अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 17, और यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि इनमें से भारत के ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से जो है किसे जाना जाता है। ये क्वेश्चन आप सभी को पता होगा क्योंकि काफ़ी टाइम से जो है लगभग सभी एग्जाम्स में ये क्वेश्चन आता है। तो देखिए ऑप्शंस हैं दादा भाई नौरोजी, डब्ल्यू सी बनर्जी, फिरोज शाह मेहता या फिर सुरेंद्रनाथ बनर्जी। तो राइट आंसर जो है इसके लिए आपका हो जाता है option number A, Dadabhai Naoroji. उनको जो है उनके कार्यों के सम्मान में भारत का ग्रैंड ओल्ड मैन यानी कि बूढ़ा आदमी जो है कहा जाता है, ठीक है। और इसके अलावा जो है आपको पता होगा कि ये आपके अठारह सौ छियासठ में ईस्ट इंडियन एसोसिएशन लंदन में जो है स्थापना इन्होंने की, और इसके अलावा 1886, 1893 और 1906 तीन बार जो है कांग्रेस के अध्यक्ष भी जो है इनको बनाए गए थे, ठीक है। और इनकी जो प्रसिद्ध रचना थी वो आपको पता होगा poverty and un British rule in India थी, ठीक है। तो correct answer will be option number A, Dadabhai Naoroji. Now question number 18, और यहाँ पर क्वेश्चन आपको दिया गया है कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है, ठीक है। तो ऑप्शंस हैं मध्य प्रदेश, असम, पश्चिम बंगाल या फिर केरल। तो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो है ये आपका असम में स्थित है, ठीक है। इसके अलावा अगर मध्य प्रदेश में बात की जाए तो वहाँ पर आपका कान्हा नेशनल पार्क स्थित है, और केरल में जो है आपका पेरियार नेशनल पार्क स्थित है, और इसके अलावा पश्चिम बंगाल में जो है वो आपका सुंदरबन नेशनल पार्क स्थित है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19, और यहाँ पर आपको क्वेश्चन दिया गया है कि ठोस चालक में धारावाहक होते हैं। तो ठोस चालक में धारावाहक जो है वो मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं, और इलेक्ट्रॉन की खोज जो है आपको पता होगा जे जे थॉम्सन ने की थी, और वे इलेक्ट्रॉन जो मुक्त या फिर जो हम बोल सकते हैं कि वे इलेक्ट्रॉन जो परमाणु में किसी कक्षा में नहीं होते हैं बल्कि स्वतंत्र होते हैं वो आपके मुक्त इलेक्ट्रॉन कहलाते हैं, ठीक है। तो राइट आंसर हो जाएगा option number C, free electrons. Now question number 20, जो कि आज के इस वीडियो सीरीज़ का लास्ट क्वेश्चन होने वाला है। तो देखिएगा क्वेश्चन क्या है कि ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम ये भी है, ठीक है, यानी कि ब्लीचिंग पाउडर किसे कहा जाता है। तो देखिए कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है, जिसको हम C A O C L two से लिखते हैं, जो कि आपका ब्लीचिंग पाउडर कहलाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। इसके अलावा देखिए बाकी ऑप्शंस मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। तो कैल्शियम सल्फेट जिसको कि हम जिप्सम बोलते हैं, सोडियम क्लोराइड जिसको हम खाने का नमक कहा कहते हैं नॉर्मली, और सोडियम कार्बोनेट जिसको हम लोग जो है बेकिंग सोडा या फिर खाने का सोडा कहते हैं, ठीक है। तो आई होप कि आपको चारों ऑप्शंस जो है वो क्लियर हो गए होंगे। तो दोस्तों एक क्वेश्चन अब आप लोगों के लिए है क्वेश्चन फॉर यू सीरीज़ में। तो आपके लिए क्वेश्चन है, मिश्र धातु को डैश भी कहा जाता है जो कि आपके सीसा और टिन से बनती है, यानी कि सीसा और टिन से बनने वाली जो मिश्र धातु है वो आपके क्या कहलाती है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शंस थोड़े से अलग हैं, तो आई होप कि आप बता दोगे कि इसका राइट आंसर क्या होगा, ठीक है। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ में शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं हम एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद and thank you so much for watching this video.